नमस्कार वेब दुनिया नियूज में आपका स्वागत है और नज़े डालते है अचके प्रमुख खबरों पर प्रणों मुखर जी को आईवरी कोस्ट का सर्वोच्च सम्मान राष्टरपती प्रणों मुखर जी को तीन अफ्रीकी डेशों की यात्रा के तीसरे चरेंड में आईवरी कोस्ट पहुचने पर तेश के सर्वोच्च सम्मान राष्टिय ग्रेंड को एक्स सम्मान किया गया मुखर्जी का यहाँ पहला विदेशी सम्मान है विदेशी बंद्राले के सजीव अमर सिना और राष्टपती के प्रेश सचीव राजीव ज़ी वेनिय उमंडी ने कहा कि राष्टपती की यात्रा को लेकर लोगों में यहाँ बहुत अधिक उस्फाहा देखने को मिला राष्टरपती ने अपने समकाक्षा अलास के अत्तारा के साथ विपक्षय वार्ता की इसके बाद अत्तारा ने मुखरजी के सम्मान में शाम को एक भोच का आयोजन किया राष्टरपती को यह सम्मान भोच से ठीक पहले प्रदान किया गया केराना के बाद कांधला से भी हिंदू परिवारों का पलायन उत्तरपदेश के केराना में 346 हिंदू परिवारों के पलायन करनी की सूची जारी कर सूवे की राइशनिती में भूचाल लाने वाले भाजपा सांसद हुकुम सिहाने मंगलवार को कांधला कजबे में 63 परिवारों के पलायन की सूची जारी कर दी सिया ने कहा कि केराना की तरह कांधला में भी रंगदारी और हत्या की घटनाओं के दहशत के चलते 63 परिवारों को घर छोड़कर अन्य स्थानों पर कूच करना पड़ा सांसद ने इसके लिए उत्तर प्रदेश में बधाल कानून विवस्था को जिम्मेदार ठहराया और राज्यमे राष्टपती शासन लागू करने की मांग की इसे पहले भाजपा सांसद ने केराना कस्बे में बदमाश द्वारा व्यापारियों से मांगी जारे रंगदारी न देने पर हत्या करने और वर्ग विशेश के लोगों द्वारा हिंदू परिवारों को धमकी देने के चलते 346 परिवारों के प्लाइन की सूची जारी की थी चीन ने अमेरिका को याद दिलाया वादा चीन ने अमेरिका के राष्टपती बराक ओबामा के साथ दलाई लामा की संभावी भेट और ताइवान की नई राष्टपती की भावी अमेरिका यातरा से पहले वाशिंग्टंग को प्रुथकवादी गती विदियो का समर्थन नहीं करने के उसके वादे की याद दिलाई है ताइवान तथा तिबब चीन के लिए राजनितिक एवं कूट नितिक दुरुष्टी से सवविदन्शील शेत्र है इनकी गती विदियो को लेकर वहाँ दूसरे देशों को आगा करता रहता है चीन के विदेश मंतरा लेके प्रवक्ता लू कंग ने कहा कि दोनों शेत्रों से संबंदित मुद्धे उसकी नीतियों से जुड़े है चीन दोनों शेत्रों को अपना हिस्सा मांता है और दूसरे देशों को भी अपने इस रुख को स्विकार करने के लिए दबाव डालता रहता है दलाईला माइन दिनों अमेरिका की यात्रा पर है और वे आज वाइट हाउस में अमेरिकी राष्टपती ओबामा से मिलने वाले हैं